हेलो दोस्तों, welcome back to Aiza creation. और आज हम एक designersleeves का पैटर्न बनाने जा रहे हैं। इसके पहले हम क्या करेंगे कि जिस तरह से हम मेन sleeves कट करते हैं सेम हम उसी तरह से यहाँ पे sleeves कट करेंगे। तो यहाँ पे हम sleeves का विड्थ लेने के लिए आर्म होल में 2.5 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो इस तरह हम 7.5 इंच पे मार्क करेंगे और डाउन भी हम यहाँ पे 2.5 इंच का देंगे। तो इस तरह से हमें मार्किंग करनी है और जिस तरह से हम sleeves का शेप ड्रॉ करते हैं सेम उसी तरह से हमें यहाँ पे sleeves का शेप ड्रॉ कर लेना है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो ऊपर वाला पार्ट है हमारा, जो sleeves की लेंथ है वो हम यहाँ पे 8 इंच लेंगे। तो हमें यहाँ पे 8 इंच पे मार्क करना है और जो sleeves की मोहरी रहेंगी वो हम 6 इंच लेंगे। तो हम 6 इंच पे मार्क कर देंगे और इस तरह से हमें मार्किंग करनी है और इन दोनों पॉइंटों को यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है। तो हमने ये दोनों पॉइंटों को ज्वाइन कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसे कट भी कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने sleeves को कट कर लिया है। अब इसके बाद हम इसे ओपन करेंगे और इसका जो ऊपर का थोड़ा सा पार्ट है उसे भी हम थोड़ा सा कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे कट कर लिया है और सेंटर में भी एक निशान लगा लेंगे। इसी के साथ साथ हमें लाइनिंग भी कट करनी है। तो हमने ये यहाँ पर इस तरह से लाइनिंग ली है, हमें इसे बराबर से बिछाना है और सेम इसी साइज़ की हमें लाइनिंग भी कट कर लेनी है। तो हमने यहाँ पे लाइनिंग कट कर ली है। हम क्या करेंगे अब कि चारों तरफ से इसे सिलाई लगा लेंगे। तो हमें इसे बराबर से इस तरह से रखना है और यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने ये सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि फ्रिल कट करनी है। तो यहाँ पे हम 3 फ्रिल कट करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो हमारे sleeves की मोहरी है उसे हम मेजर कर लेंगे। तो वो हमारी यहाँ पे 12 इंच है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एक्स्ट्रा लेंगे। तो हम यहाँ पे जो फर्स्ट स्ट्रिप है हमारी उसकी जो यहाँ पे जो इसकी लेंथ है वो ढाई तीन इंच है और इसकी जो विड्थ है वो हम 19 इंच लेंगे। तो 19 इंच पे एक निशान लगाएंगे और इसे हम कट कर लेंगे। ये जो है ये हमारी फर्स्ट वाली स्ट्रिप है। इसके बाद हम सेकंड वाली स्ट्रिप कट करेंगे। तो यहाँ पे हम इसकी जो लेंथ है वो हम 26 इंच लेंगे। आप आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे लेंथ ले विड्थ ले सकते हो। आपको जितनी ज़्यादा फ्रिल चाहिए आप उतनी ज़्यादा यहाँ पे विड्थ ले सकते हो। जो हमारी थर्ड वाली फ्रिल है उसकी जो विड्थ है वो मैंने 32 इंच ली है। तो इस तरह हमने तीनों फ्रिल कट कर ली है। इसके बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पे छोटे-छोटे गैदर्स डालने हैं। जिस तरह से हम फ्रिल अटैच करने के लिए गैदर्स डालते हैं सेम उसी तरह से हम यहाँ पे गैदर्स डालेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो sleeves का बॉटम है हमारा, यहाँ पर हम सिंगल सिलाई लगा लेंगे और इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे छोटी-छोटी प्लेट्स बोल लिए बोल लीजिए आप या गैदर्स बोल लिए बोल लीजिए, यहाँ पे हमें पूरे में अटैच करना है। सेम हम सेकंड वाली फ्रिल को भी इसी तरह से अटैच करेंगे और थर्ड वाली फ्रिल को भी हमें यहाँ पे इसी तरह से अटैच करना है।
तो दोनों sleeves मैं आपको रेडी करके बताती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने ये तीनों भी फ्रिल अटैच कर ली है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि ये जो हमारा टॉप का पीस है मेन वाला, इसे हमें sleeves अटैच करनी है। तो हम जिस तरह से sleeves अटैच करते हैं सेंटर से सेंटर मिलाते हुए, यहाँ पर भी हमें सेम उसी तरह से sleeves अटैच कर लेनी है। इस तरह का पैटर्न बनाना बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, आप भी आपके बेबी के लिए ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर हमने sleeves अटैच कर ली है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि फाइनल वाली सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसका बॉटम भी अटैच कर लिया है। इस तरह से पहले हमें बराबर से पकड़ना है और यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लेनी है। दोनों साइड में हमें सेम इसी तरह से करना है। तो मैं इस कुर्ती का आपको फाइनल लुक बताती हूँ। तो ये रहा हमारे कुर्ती का फाइनल लुक, जो बनने के बाद बहुत ही सुंदर लग रहा है। और मैंने इसी के साथ साथ ये Three Layer वाला गरारा भी रेडी किया है। इन दोनों के डिटेल वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर आप ये डिटेल वीडियो देख सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.